अब खबर Jhunjhunu के बगड़ थाना इलाके से है, जहां काटली नदी पुलिया के पास एक ट्रक में आग लगने से उसका चालक जिंदा ही जल गया। ये ट्रक Kota से पिलानी की तरफ जा रहा था, लेकिन गलत तरीके से बने ब्रेकर में ट्रक अनियंत्रित होकर पुलिया के पास लटक गया और पुलिया पर लगे पत्थरों को तोड़ते हुए ये ट्रक पलटा तो उसमें आग लग गई। हादसे के वक्त ट्रक में चालक जगदीश, खलासी सलमान और अलबुद्दीन मौजूद थे और इसी दौरान दोनों खलासियों ने तो ट्रक से कूदकर अपनी जान बचा ली, लेकिन चालक जगदीश ट्रक में ही फंस जाने से जिंदा जल गया। तो वहीं हादसे की सूचना पर पहुंची पुलिस ने फायर ब्रिगेड की मदद से आग पर काबू पाया और शव को बगड़ की मोर्चरी में रखवा दिया और फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुटी है।
रात्रि को करीबन साढ़े बारह बजे के लगभग बगड़ थाने पर टेलीफोन आया। टेलीफोन से हमें सूचना मिली। सूचना मिलते ही हम काटली नदी पर एक ट्रक गिरने से जलकर एक आदमी की मृत्यु हो गई।
ये जोरदार धमाका हुआ। धमाके के साथ ही ये पलटी खाई और पलटी खाते इसमें आग लगी। मैं खेत में सुता हुआ था। मैं भाग कर आया, आकर दो तीन गाड़ियों रुकाने की कोशिश की और।
देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A one T V news. साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।